Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज दो बड़ी घटना हुई है भारत के पर्सपेक्टिव से, जिसके बारे में आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए। सबसे पहला तो यह है कि पूरे नॉर्थ ईस्ट रीजन में अगर आप देखोगे तो भारत सरकार ने फिफ्टींथ और सिक्सटीन दिसंबर को नो फ्लाई जोन डिक्लेयर कर दिया था। एक बड़े हिस्से में आप देख सकते हो, आसाम है, अरुणाचल है, नागालैंड है। यहां पर हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारा जो कैपेबिलिटी है क्या वो रेडी है कि नहीं। मतलब कल के डेट में अगर चाइना किसी प्रकार की गतिविधि करता है, अटैक करता है, तो क्या हमारे जो एयरफोर्स हैं उसके लिए रेडी है कि नहीं, इसकी तैयारी की जा रही है। इसके अलावा जिसके बारे में बहुत लोगों को नहीं पता था वो ये है कि यहां पर अगर आप देखोगे जो एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड है उड़ीसा के अंदर, वहां से लेकर पूरा बे ऑफ बंगाल और नीचे अगर आप देखेंगे इंडियन ओशन तक लगभग 5400 किलोमीटर का ये जो रेंज है, इसको भी हमने नो फ्लाई जोन डिक्लेयर कर दिया था। ये ऑलरेडी पिछले महीने सरकार ने अनाउंस किया था और फाइनली आज खबर ये आई है कि ये जो नो फ्लाई जोन डिक्लेयर किया गया था उसका मेन मकसद था agni-5 का सक्सेसफुल ट्रायल, और ये फाइनली पूरा हो चुका है। जैसा कि आप देख सकते हो breaking news, India successfully carries out night trials of Agni 5 nuclear capable missile. तो इसको डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली सारी चीजें हैं क्या, चाइना को इसको लेकर बहुत परेशान क्यों हो रहा है, ये सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप UPSC का prelims दे रहे हैं अगले साल, that is twenty eighth of May 2023 को, तो आपके लिए one stop solution study IQ लेकर आया है सिर्फ prelims के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि आपको पता है prelims के अंदर बहुत ज्यादा कट ऑफ जाता है, यहां पर आपको वो कट ऑफ क्लियर करना है। इसके लिए आपका जो करंट और स्टैटिक का preparation है वो इंटीग्रेटेड मैनर में होना चाहिए। तो ये 200 plus hours of live classes के माध्यम से सभी कुछ कराया जाएगा, सीसैट कराया जाएगा, इसके अलावा रिवीजन जो बुकलेट्स हैं वो आपके घर तक भेजे जाएंगे, all India open mock test ये भी आप कर सकते हैं at a very affordable rate. You just have to use the code Ankit live हमारे वेबसाइट पर, ऐप पर, कमेंट में इसका लिंक मिल जाएगा और सिर्फ 6000 में आप इस पूरे कोर्स को ले पाएंगे। इसके अलावा ऑप्शनल है, एनसीईआरटी है, जो भी आपको चाहिए आप सिंपली यूज करिए कोड ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके। इसके अलावा और अगर आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए यहां पर आपको एक चीज बता दूं कि उड़ीसा के अंदर आपको पता है कि ये व्हीलर आइलैंड था पहले, जिसका नाम चेंज कर दिया गया और बोल दिया गया डॉक्टर अब्दुल कलाम आइलैंड। तो जितने भी मिसाइल्स की टेस्टिंग है वो यहां से की जाती है। जो भी इसरो अपना रॉकेट भेजता है वो आंध्र प्रदेश के अंदर, नीचे आंध्र प्रदेश के अंदर जो श्रीहरिकोटा है वहां से किया जाता है। लेकिन क्योंकि ये रॉकेट था इसलिए डॉक्टर अब्दुल कलाम आइलैंड से इसका परीक्षण किया गया और ये सक्सेसफुली हुआ है। agni-5 ध्यान रखिएगा, ये न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है और ये भारत का पहला इंटर कॉन्टिनेंटल ballistic missile. देखिए इंटर कॉन्टिनेंटल ballistic missile उसको कहते हैं जिसकी रेंज 5000 किलोमीटर से ज्यादा की होती है। तो ये भारत का पहला है और ये ध्यान रखना है आपको, पहली बार Night ट्रायल किया गया है इस agni-5 missile का और इसीलिए बहुत ज्यादा जरूरी मनाया जा रहा था। और साथ ही साथ ये सारी चीजें तब हो रही हैं जब आपको पता है अरुणाचल के अंदर यहां पर जो घटना हुई थी नाइन्थ ऑफ दिसंबर को तवांग डिस्ट्रिक्ट के अंदर, उसके पर्सपेक्टिव से अगेन ये जो चीज है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखिए इसमें किया क्या जाता है। देखिए agni-5 का अगर आप ट्रायल देखोगे तो लंबे समय से चलता आ रहा है, लेकिन यहां पर हर ट्रायल में आपको समझना है कि जो नई टेक्नोलॉजीज हैं, जो इक्विपमेंट्स हैं, उसकी टेस्टिंग की जाती है। तो बताया जा रहा है कि जितनी भी चीजें हैं उसका सक्सेसफुल परीक्षण किया गया और जो मिसाइल है उसको लाइट बनाया गया है। अब लाइट बनाने से क्या होता है कि आप मिसाइल को कहीं पर भी इजीली कैरी कर सकते हैं, इसके लिए जरूरी हो जाता है। और दूसरा ये चीज है कि जब भी आप नेक्स्ट ट्रायल करते हो तो आप ये देखते हो कि आपकी रेंज बढ़ रही है कि नहीं। याद कीजिएगा पिछले साल जो agni-5 का परीक्षण किया गया था उसके अंदर 5000 किलोमीटर की रेंज बताई जा रही थी, लेकिन ये वाला जो आपका ट्रायल किया गया है ये बेसिकली इसमें 5500 किलोमीटर की रेंज बताई जा रही है। तो अगेन भारत के पर्सपेक्टिव से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। दूसरा मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि ये जो पूरा एरिया है इसको यहां पर नो फ्लाई जोन हमने पहले ही डिक्लेयर कर दिया था। देखो no fly zone basically declare करने का मेन मकसद होता है कि पहले ही यहां पर हम आगाह कर देते हैं सभी कंट्रीज को कि आप अपनी जो फ्लाइट्स हैं, जो भी चीजें हैं, उसको यहां से मत ले जाइएगा, अदरवाइज खतरा हो सकता है। और इसीलिए सारी चीजें की जाती हैं। तो फिफ्टींथ और सिक्सटीन दिसंबर के लिए हमने ये ऑलरेडी रिजर्व कर रखा था। लेकिन इसके साथ साथ आपको याद होगा एक और घटना हुई थी, वो ये है कि इस ट्रायल के जस्ट पहले जो चाइना का स्पाई शिप है जिसका नाम है यांग वैंग 5, वो भी इंडियन ओशन के अंदर आ गया था। और इससे कहीं ना कहीं ये लग रहा था कि क्या जो क्या जो चाइना है वो हमारे मिसाइल्स को ट्रैक करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन लेट मी टेल यू कि ये जो ट्रायल हुआ है उसके जस्ट पहले ही यहां पर खबर आ गई थी कि जो चाइना का ये जो शिप आया था इंडियन ओशन में वो आपका जा चुका है, वो लीव कर चुका है इंडियन ओशन रीजन से। और ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है आपको समझना है, क्योंकि ये जो ये जो शिप आप देख रहे हो इसके अंदर कैपेबिलिटी है, जितने भी मिसाइल्स की टेस्टिंग की जाती है, जो भी कुछ होता है वो अपने रडार के माध्यम से, आप अगर देखोगे शिप के ऊपर बहुत सारे स्ट्रॉन्ग रडार लगे हुए हैं, उसके माध्यम से सारी चीजें ये ट्रैक कर सकता है। और इसके लिए कहीं ना कहीं भारत को ये चीज पसंद नहीं आ रही थी कि आप इंडियन ओशन में आखिरकार कर क्या रहे हो। खैर जो भी है, ये जो शिप है वो इंडियन ओशन से जा चुका है। अब ध्यान रखिएगा कि मैंने बताया आपको कि agni-5 एक ballistic missile है। अगेन ballistic missile हम सबको पता है कि ये क्या करता है, ये एटमॉस्फेयर के अंदर एंटर करता है और फिर जो ग्रेविटी है उसके मदद से बहुत तेजी से वापस से एंटर करता है और जो भी टारगेट है वहां पर अपना निशाना लगाता है। तो इसको कहा जाता है ballistic missile, जिसकी ट्रेजेक्ट्री इस तरह देखने को मिलती है। लेकिन जो क्रूज मिसाइल्स होते हैं, क्रूज मिसाइल आप देख सकते हो इसका पाथ काफी नीचे रहता है, ग्राउंड के नजदीक रहता है। तो क्रूज मिसाइल को ट्रैक करना बहुत मुश्किल है रडार के माध्यम से, लेकिन जो बैलिस्टिक मिसाइल्स होते हैं वो आप ट्रैक कर सकते हो। लेकिन ballistic missile का जो एक फायदा है वो ये है कि आप इसको बहुत लंबे दूरी तक तय करा सकते हैं, तो ये एक बेसिक फायदा होता है। अब भारत के पास आप देखोगे बैलिस्टिक मिसाइल्स तो जैसे पृथ्वी 2, Agni 1, 2, 3, Agni 4, 5, ये सारे ballistic missile हैं। और 2017 तक बताया जाता है कि पूरे दुनिया में 31 कंट्रीज ऐसे हैं जिनके पास ये कैपेबिलिटीज हैं, लेकिन कौन से ऐसे वो देश हैं जिनके पास न्यूक्लियर कैपेबिलिटी भी है? तो China, France, India, Israel, North Korea, Pakistan, Russia, UK and US, ये 9 ऐसे देश हैं जिनके पास न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज हैं। ये आपको ध्यान में रहना चाहिए। जहां तक agni-5 का सवाल है, ध्यान रखिएगा यहां पर लगातार ये जो वर्जन है वो चेंज होता रहता है। आप देख सकते हो अग्नि 1 जो सबसे पहला यहां पर टेस्टिंग किया गया था मिसाइल का, उसकी रेंज काफी कम थी 800 किलोमीटर। फिर अग्नि 2 आया, 3, 4 आया, और अब जो agni-5 है उसकी रेंज मैंने आपको बताया कि 5000 किलोमीटर से ज्यादा है। और इसको डेवलप किसके द्वारा किया गया है? डीआरडीओ के द्वारा डेवलप किया गया सिंस 2008। और इसका ट्रायल, सबसे पहला ट्रायल हुआ था 2012 में, फिर 13, 15, 16, 18 और पिछले साल 2021 में भी जो मैंने आपको बताया था ना, उस समय भी इसके ट्रायल कंडक्ट किए गए थे। लेकिन इससे भी ज्यादा एक और इंपॉर्टेंट चीज जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए वो ये है कि agni-5 को सबमरीन के माध्यम से भी लॉन्च किया जा सकता है। Again this is very important point कि सबमरीन के माध्यम से भी आप इसको लॉन्च कर सकते हो, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है। एंड ये सारी चीजें डेवलप की गई थी under the integrated guided missile development programme. एक और चीज याद रखिएगा कि agni-5 एक फायर एंड फॉरगेट मिसाइल है। फायर एंड फॉरगेट का मतलब होता है कि आपने एक बार इसको लॉन्च कर दिया तो फिर इसको कोई नहीं रोक सकता, एक्सेप्ट जो यहां पर इंटरसेप्टर मिसाइल होती है, जो दूसरी मिसाइल है, अगर वो आकर इसको खत्म कर दे तब तो एक अलग बात है, लेकिन आपने एक बार इसको लॉन्च कर दिया तो आप इसको फिर नहीं रोक सकते, फिर वो अपने टारगेट पर ही जाकर गिरेगा। अब फाइनली क्वेश्चन यह है कि चाइना इससे इतना ज्यादा चिंतित क्यों रहता है। देखिएगा, चाइना के पास अपने आप खुद के पास बहुत सारे इस तरह के बड़े-बड़े मिसाइल्स हैं, जैसे कि डोंग फैंग 41 जिसकी रेंज लगभग 12,000 किलोमीटर से 15,000 किलोमीटर बताई जाती है। तो कहीं ना कहीं ये वाला जो agni-5 है दोस्तों, आपको समझना है कि इसकी रेंज कहां तक है। ये बेसिकली चाइना का जो सबसे नदर्न मोस्ट पार्ट है वहां तक भी इसको कवर कर सकता है, मतलब चाइना का कोई भी हिस्सा इस मिसाइल के ऐसा नहीं है कि बाहर जाएगा। तो इसकी वजह से कहीं ना कहीं चाइना को परेशानी थी। देखो, हमारा मकसद ऐसा थोड़ी है कि यहां से हमें कोई यूएस भेजना है। यूएस का जो दुश्मनी है वो तो चाइना के साथ है, तो चाइना को जरूरत है पंद्रह-पंद्रह हजार किलोमीटर तक के डेवलप करने की। भारत को अभी उतनी आवश्यकता नहीं है, लेकिन हाँ, यहां पर 5000 किलोमीटर जो चाइना तक का कोना है उसके लिए सफिशिएंट है, जो कि भारत इसे एक, एक डेटरेंस की तरह इस्तेमाल कर सकता है। आपको ध्यान होना चाहिए कि जो न्यूक्लियर पॉलिसी है भारत की वो है डेटरेंस की, मतलब कि हम कभी भी पहला यूज न्यूक्लियर का नहीं करेंगे, लेकिन अगर चाइना कोई भी देश हमारे ऊपर अटैक करता है तो हम यहां पर डेफिनेटली दूसरा प्रहार करेंगे। तो इसकी वजह से ये डेटरेंस की तरह काम करना चाहिए कि कोई भी देश हमारे ऊपर हमला ना करे, और इसीलिए कहीं ना कहीं जो चाइना है उसको वो पैनिक में है। इसके अलावा मैं आपको ये भी बता दूं कि पिछले साल जब इसका परीक्षण किया गया था तो चाइना यूएन के अंदर भी गया था और उसने गुहार किया था कि भारत ये जो परीक्षण कर रहा है agni-5 का वो नहीं करने देना चाहिए। इसके अलावा चाइना के अंदर तो ये बातें चल रही हैं कि ये जो मिसाइल का रेंज है वो लगभग 8000 किलोमीटर तक का है। खैर जो भी है, भारत में हमारे पास अभी तक ऐसी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन चाइना के मीडिया में इस तरह की खबरें चलती रहती हैं। और इसके अलावा मैंने, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, ये वाली घटना हुई और प्लस नॉर्थ ईस्ट के अंदर जो भी एक्सरसाइज चल रहा है, ये दोनों चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है जो भी प्रेजेंट सिचुएशन है इस समय अरुणाचल प्रदेश के अंदर। लेट्स सी आगे क्या होता है, बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से जो भी कुछ था agni-5 के बारे में मैंने आपको बता दिया। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो, which among the following country does not have the intercontinental ballistic missile? किस देश के पास आईसीबीएम नहीं है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था, UPSC prelims की अगर आपको तैयारी करनी है, this is the one stop solution. Use the code Ankit live ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।